Prakash lends a part of 20,000 at 8% simple interest and remaining at 4 third percent simple interest. His total income after a year is rupees 800. Find the sum lent at 8%. ध्यान से देखना। अब देखो उनको अगर टोटल इंटरेस्ट इनकम हो रहा है आठ सौ रुपये, तो आठ सौ रुपये बीस हज़ार के ऊपर कितना प्रतिशत होता है सर? आठ सौ अपॉन बीस हज़ार इंटू सौ कर सकते हैं? हाँ सर कर सकते हैं। तो दो जीरो दो जीरो कट गया, दो जीरो चार जीरो कट गया, तो दो टू फोर ज़ार एट, फोर परसेंट। अब देखो आठ परसेंट में कुछ परसेंट रखा, फोर अपॉन थ्री में कुछ परसेंट रखा, तो कम्यूटेटिव डिस्काउंट कितना मिला या फिर कम्यूटेटिव इंटरेस्ट कितना मिला? फोर परसेंट। तो क्या हो जाएगा, एलिगेशन लगाते हैं तो इसमें फोर परसेंट होता है, इसमें क्या होता है सर फोर बटा थ्री, फोर माइनस फोर बटा थ्री मतलब कितना होगा, चार तीन बारह माइनस तीन मतलब आठ बटा तीन आएगा। तो रेशियो क्या हो जाएगा सर, आठ इस टू चार तीन बारह, तो यहाँ से चार तीन बारह चार दो आठ, तो टू इस टू थ्री रेशियो में डिवाइड हुआ अमाउंट। अब देखो क्या लिखा हुआ है, find the sum lent at eight percent, तो एट परसेंट के हिसाब से टू पार्ट, टू पार्ट मतलब सर टू बटा फाइव ऑफ ट्वेंटी थाउजेंड। तो क्या करता है, गुना कर लेके कोशिश करता है, तो पाँच चौके बीस, तो चार हज़ार, चार दूना आठ हज़ार is the correct answer, option number one. Okay sir, thank you, हम bye bye, stay tuned for the next class.